BPSC विद्यार्थियों के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण खबर है कि BPSC इतिहास में पहली बार एग्जिट पोल करने जा रहा है। जैसा एग्जिट पोल चुनाव का रिजल्ट आने के पहले होता है, रियल रिजल्ट के पहले एग्जिट पोल, वैसे ही ये ट्वीट है अतुल प्रसाद सर का, जो चेयरमैन हैं BPSC. और हमें लगता है कि पूरे इंडिया में पहली बार कोई पब्लिक सर्विस कमीशन इस तरह का एग्जिट पोल करवाने जा रहा है। है क्या कि जो अड़सठवीं की पीटी हुई है, अड़सठवीं BPSC की जो पीटी हुई है, आ, उस पीटी को, यानी जो 12 फरवरी को पीटी हुई है अड़सठवीं, उस पीटी में सभी लोग अपना अपना अंदाज़ा लगा रहे हैं कि जनरल के लिए कट ऑफ क्या होगा, ओबीसी के लिए क्या होगा, एससी एसटी के लिए क्या होगा, क्योंकि कैटेगरी वाइज कट ऑफ होता है। और कुछ कुछ लोग बता रहा है कि कुछ कुछ लोग और कुछ बता रहा है। तो BPSC चेयरमैन ने इस ट्वीट में, जो आज का ट्वीट है, आप देख सकते हैं, ये ट्वीट जो है ये आ, आज एक बज के छत्तीस मिनट पर सत्रह फरवरी का ट्वीट है। इसमें BPSC कहते हैं कि एक रीजनेबल गाइडेंस मिलेगा। आप देख सकते हैं रीजनेबल गाइडेंस की बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं इस गाइडेंस के माध्यम से आप लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करके एक्सपेक्टेड मार्क्स आप एंट्री कीजिए लॉगिन करके, और इसके माध्यम से आपको जो है पता चलेगा कि क्या होने वाला है। यानी BPSC सभी विद्यार्थियों को कह सकती है लॉगिन कीजिए और आप अपना अंदाज़ा, क्योंकि इसका मॉडल आंसर तो आ चुका है, तो सभी विद्यार्थियों को पता है कि किस क्वेश्चन का उन्होंने क्या टिक किया है। तो मॉडल आंसर देखकर आप अपना एक्सपेक्टेड मार्क्स कि कितना आपको उम्मीद है, कितना मार्क्स आने का, आपको जस्ट अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड के माध्यम से एंट्री कीजिए और उसके बाद एक रीजनेबल गाइडेंस सबको मिल जाएगा कि कट ऑफ क्या होगा। BPSC का एक्चुअल रिजल्ट आने के पहले कट ऑफ मार्क्स, यानी रियल कट ऑफ के पहले एग्जिट पोल का कट ऑफ ये होने जा रहा है। और कहते हैं कि अगर ये प्रयोग सफल रहा तो आने वाले अन्य एग्ज़ाम में भी इस तरह का एग्जिट पोल किया जा सकता है। यानी एक प्रयोग है, ये पहली बार प्रयोग शायद इंडिया में कोई पब्लिक सर्विस कमीशन कर रहा है। ये प्रयोग अतुल प्रसाद सर का है, चेयरमैन है BPSC, और उनका ऑफिशियल ट्वीट पर ये मैसेज आया है। तो इसके अनुसार सभी विद्यार्थियों को लॉगिन करना होगा, लॉगिन करके अपना एक्सपेक्टेड मार्क्स डालना होगा, क्योंकि उनके पास क्वेश्चन पेपर भी है और ए बी सी डी और सभी का मॉडल मार्क्स भी आ चुका है। उसे देखकर उनको बताना होगा लॉगिन करके BPSC के वेबसाइट पर कि आपको कितना आया, नब्बे आया, पंचानवे आया, सौ, एक सौ दस, जो भी आपको आया वो आपको एंट्री करना होगा। और जब सब लोग एंट्री कर लेंगे तो फिर टोटल सीट भी फिक्स है, कुल सीट कितना है कैटेगरी वाइज, उसके अनुसार एक पता चल जाएगा कि क्या एक्सपेक्टेड रहने वाला है। यानी रियल रिजल्ट के पहले एक एग्जिट पोल आ जाएगा जो कि ऑफिशियल होगा कि इस पीटी का कितना होने वाला है। तो ये बहुत बड़ा प्रयोग है और देखते हैं कि ये किस तरह से काम करता है और इसका फ़ायदा विद्यार्थियों को मिलेगा और ये प्रयोग सफल रहा तो आने वाले एग्ज़ाम्स में भी इस तरह के प्रयोग किए जा सकते हैं। तो सभी BPSC के विद्यार्थी जो अड़सठवीं दिए हैं 12 फरवरी को, उन लोगों को जल्द BPSC के वेबसाइट पर एक प्लेटफॉर्म मिलेगा जहां पर वे लॉगिन करेंगे और लॉगिन करके अपना एक्सपेक्टेड मार्क्स पीटी में वो डालेंगे और जब सब लोग डाल देंगे तो एक कट ऑफ बन जाएगा जो कि एग्जिट पोल टाइप का होगा, है ना। और उस आधार पर विद्यार्थी अंदाज लगा सकते हैं कि किस कैटेगरी का कितना कट ऑफ हो सकता है, क्योंकि अभी मार्केट में बहुत लोग अंदाज लगा रहा है इतना होगा उतना होगा, उन सबको मार्केट में र्यूमर को ख़त्म करने के लिए ये प्रयोग किया गया है, किया जा रहा है। देखते हैं इसका रिजल्ट कैसा होता है, क्योंकि ये आने वाले अन्य एग्ज़ाम्स में इस पर पीटी के एग्ज़ाम्स में इस तरह का प्रयोग किया जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।